जय माता दी दोस्तों। हर साल ज्येष्ठ माह की शुक्ल पक्ष की नौमी तिथि के दिन महेश नवमी का त्योहार मनाया जाता है। इसी दिन भगवान शिव ने महेश स्वरूप में वरदान देकर Maheshwari समाज की उत्पत्ति की थी। भगवान शिव का महेश स्वरूप दोनों शब्दों महा और ईश से मिलकर बना है। इसमें महा का अर्थ है महानतम और ईश का अर्थ है ईश्वर। अर्थात जो सबसे महान ईश्वर और देवताओं के भी देवता हैं, वही महेश यानी महादेव हैं। हम भगवान शिव की उपासना से संबंधित कई त्योहार मनाते हैं, लेकिन महेश नवमी का दिन Maheshwari समाज के लिए विशेष त्योहार का दिन होता है। इसी दिन भगवान शिव के आशीर्वाद से Maheshwari समाज की उत्पत्ति हुई थी। इस दिन भगवान महेश और माता पार्वती की आराधना करने से मनुष्य के जीवन से दरिद्रता सदा के लिए चली जाती है। भगवान शिव का महेश स्वरूप, भगवान शिव के महेश स्वरूप को सारे जगत से ऊपर माना गया है। भगवान शिव महेश स्वरूप में पृथ्वी से ऊपर एक कमल के पुष्प पर लिंग रूप में विद्यमान है। इस रूप में भगवान महेश को बेलपत्र, त्रिपुंड, त्रिपत्र, त्रिशूल और डमरू के साथ दर्शाया गया है। यहाँ पृथ्वी से ऊपर होने का अर्थ है कि भगवान महेश शिव जी का वह स्वरूप है जिन्हें कोई भी सीमा बांध नहीं सकती। भगवान महेश के त्रिपुंड में ही समस्त संसार समाया हुआ है। इस स्वरूप को त्रिशूल को पापों का नाश करने वाला और डमरू को नवीन निर्माण का प्रतीक माना गया है। कमल पर विराजमान भगवान महेश शुभता और मंगल का प्रतीक हैं। स्कंद पुराण में भगवान महेश के बारे में बताया गया है कि भगवान महेश ने ही अपनी शक्ति से श्री विष्णु जी को उत्पन्न किया और भगवान विष्णु की नाभि कमल से ब्रह्मा जी उत्पन्न हुए। ब्रह्मा जी ने सृष्टि के निर्माण का आरंभ किया। विष्णु जी ने सृष्टि का पालन भार संभाला और भगवान महेश के अंश अवतार शंकर जी ने सृष्टि के विलय का कार्यभार संभाला। भगवान महेश ही शंभु हैं और उनके महेश्वर अंश से ही त्रिमूर्ति और सृष्टि की उत्पत्ति हुई है। महेश नवमी की पौराणिक कथा। प्राचीन समय में खड़गसेन नाम के एक राजा थे जो बहुत ही निष्ठावान, धार्मिक और प्रजा की सेवा करने वाले थे। लेकिन वर्षों बीत जाने के बाद भी राजा की कोई संतान नहीं थी। इसीलिए राजा ने संतान प्राप्ति के लिए पुत्र कामेष्टि यज्ञ करवाया और ऋषियों की सेवा की। फलस्वरूप उन्हें पराक्रमी और तेजस्वी पुत्र प्राप्त हुआ, जिसका नाम सुजान कंवर था। ऋषियों ने पुत्र प्राप्ति के बाद राजा को बताया कि वह अपने पुत्र को 20 वर्षों तक उत्तर दिशा में ना जाने दे। कुछ वर्षों बाद जब सुजान कंवर बड़े हुए तो वे एक दिन अचानक शिकार खेलने के लिए उत्तर दिशा की ओर चले गए। आगे जाने पर उन्होंने देखा कि एक सूर्य कुंड के पास कुछ ऋषि यज्ञ कर रहे थे। सुजान कंवर ने सोचा कि इन्हीं ऋषियों के मना करने के कारण मैं कभी उत्तर दिशा की तरफ नहीं जा पाया। यह सोचकर वह क्रोधवश ऋषियों के यज्ञ में बाधा डालने लगे। तब यज्ञ में बाधा उत्पन्न होने के कारण ऋषियों ने राजकुमार को पत्थर बन जाने का श्राप दे दिया और वो वहीं पत्थर बन गए।
इस घटना की जानकारी मिलते ही राजा खड़ग सेन ने पुत्र वियोग में प्राण त्याग दिए और सभी रानियां भी सती हो गई। इस घटना की जानकारी जब सुजान कंवर की पत्नी को हुई, तब वह ऋषियों के पास गई और उनसे क्षमा याचना करने लगी। ऋषियों ने सुजान कंवर की पत्नी को क्षमा करते हुए कहा कि हमारा श्राप विफल नहीं हो सकता, लेकिन भगवान महेश और माँ पार्वती की आराधना करके वह अपने पति और सास ससुर के प्राण वापस पा सकती है। तब राजकुमार सुजान की पति चंद्रावती ने सच्चे मन से भगवान महेश और माँ पार्वती की आराधना की। चंद्रावती की भक्ति से प्रसन्न होकर भगवान महेश और माँ पार्वती ने उन्हें अखंड सौभाग्यवती और पुत्रवती होने का आशीर्वाद दिया और साथ ही सास ससुर और पति को भी जीवन दान दिए। भगवान महेश की आज्ञा से राजकुमार सुजान ने क्षत्रिय कर्म छोड़कर वैश्य धर्म को अपनाया। जिस दिन राजकुमार सुजान को परिवार सहित जीवन दान मिला, उस दिन ज्येष्ठ माह की शुक्ल पक्ष की नौमी तिथि थी। इसी तिथि पर Maheshwari समाज की उत्पत्ति हुई थी। यही कारण है कि आज भी Maheshwari समाज द्वारा इस दिन को धूमधाम से महेश नवमी के रूप में मनाया जाता है। इस दिन श्रद्धा और भक्ति से भगवान शिव और माँ पार्वती की पूजा अर्चना की जाती है। कैसे करें शिव जी को प्रसन्न? महेश नवमी के दिन भगवान शिव और माँ पार्वती की पूजा आराधना करने से जीवन में सुख, शांति और सफलता की प्राप्ति होती है। महेश नवमी के दिन व्रत रखने का विधान है। यदि व्रत ना भी रख पाए तो इस दिन शिवलिंग पर बेल के पत्ते और जल जरूर अर्पित करना चाहिए। महेश नवमी के दिन शिवलिंग पर जल चढ़ाने से दरिद्रता और आर्थिक परेशानियां दूर होती हैं और नौकरी व्यापार में सफलता मिलती है। इस दिन भगवान शिव की स्तुति और उमा महेश स्तोत्र का पाठ करने से मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं। इसी के साथ ही दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नया नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद दोस्तों।